wwe के अंदर बेस्ट स्टोरी लाइंस की बात रहेगी, बेस्ट फैक्शन की बात होगी, तो तब the bloodline का नाम डेफिनेटली आने वाला है। ये ब्लड लाइन की स्टोरी, ये ब्लड लाइन का सिनेमा जैसे हम लोग कहते हैं, जो कि हमें इतने सालों से दिखाई आ रहा है, उसको एक काफ़ी कमाल का wwe ने जो है बनाया था। एंड अब जाकर ब्लड लाइन तो है, लेकिन वैसी नहीं जैसे पहले की थी। एंड आज इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है पूरे ब्लड लाइन के स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक बात करेंगे। एंड ये जो है बेसिकली थ्री पार्ट के अंदर वीडियो होने वाली है। इसका पहला पार्ट होगा जिसके अंदर हम लोग roman reigns के रिटर्न से लेकर रेसलमेनिया 38 तक सारी चीज़ें ब्लड लाइन की कवर करेंगे। अगले पार्ट के अंदर रेसलमेनिया 38 से रेसलमेनिया 39 तक सारी चीज़ें, एंड फाइनल थर्ड पार्ट के अंदर रेसलमेनिया 39 के बाद आज तक जो ब्लड लाइन में चीज़ें आ रही हैं उसकी बात करेंगे। तो चलो फटाफट से हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड काफ़ी मज़ा आपको डेफिनेटली आने वाला है। बात स्टार्ट होती है समर स्लैम 2020 से एंड इसके अंदर roman reigns का फाइनली रिटर्न होता है। एंड ये ऐसा रिटर्न नहीं होता बिग डॉग के कैरेक्टर के साथ, ये एक अलग अंदाज में होता है जो कि सबको तोड़ फोड़ के निकल जाता है, यानी रैक्ट एवरीवन एंड लीव की तरह। एंड roman reigns का रिटर्न हमें यहाँ पर दिखाई देता है। इसके बाद 28 अगस्त 2020 को हमें roman reigns का एक बहुत बड़ा चेंज दिखाई देता है, जो कि होता है Paul Heyman के साथ अलाइंड होना। एंड इस दिन को जो है Roman Reigns Paul Heyman के साथ अलाइंड होते हैं एंड ये जो है अपने मैच का कॉन्ट्रैक्ट जो होता है उसको लेते हैं। एंड ये एक बहुत बड़ी चीज़ थी roman reigns के रिटर्न के बाद। एंड इसके बाद पे बैक 2020 के अंदर roman reigns आते हैं, डायरेक्टली मैच के बीच में आते हैं जब सभी जो रिंग के अंदर पड़े होते हैं एंड तब Paul Heyman के साथ आते हैं एंड फिर कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं एंड फिर जाकर एंटर करते हैं मैच में। एंड इसके बाद roman reigns जो है जीतते हैं अनडिस सॉरी जीतते हैं Roman Reigns universal championship. And इसके साथ पे बैक 2020 के अंदर roman reigns की यूनिवर्सल चैम्पियनशिप रेन की स्टार्टिंग होती है। इसके बाद आगे जाकर जो है 4 सितंबर 2020 को roman reigns को उनके पहले अपोनेंट मिलते हैं, जो कि उनके भाई Jey Uso होते हैं। एंड Jey Uso जीतते हैं टाइटल की अपॉर्चुनिटी, नंबर वन कंटेंडर बनते हैं वो फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एडिशन के अंदर। एंड इसके बाद क्लैश ऑफ चैंपियंस के लिए इनका मैच ऑफिशियल होता है एंड यहाँ पर इसकी बिल्डअप वगैरह भी होती है स्मैकडाउन में। And finally clash of champions 2020 में Roman Reigns and Jey Uso का मैच दिखाई देता है। एंड इस वाले मैच की जो एंडिंग थी वो काफ़ी कमाल की wwe ने करी एंड अपने Roman Reigns जो है अटैक करते जा रहे हैं Jey Uso के ऊपर ब्रूटली एंड फिर jimmy uso आते हैं अपने जो है लंगड़ते हुए आते हैं, वो अपने इंजरी से आते इंजर्ड वो होते हैं, वो वैसे ही आते हैं एंड लंगड़ाते हुए वो वहाँ पर आते हैं, जो है टॉवल थ्रो करते हैं Jey Uso के ऊपर एंड फिर जाकर मैच जो है कमाल के तरीके से एंड होता है एंड एक प्रोफेशनल वे में इस मैच को wwe ने एंड किया। बाद में जाकर हमें जो है फिर एक बार Roman Reigns Jey Uso को मौका देते हैं, लेकिन इस बार ये होता है हेल इन अ सेल के अंदर जहाँ पर Roman Reigns and Jey Uso का दूसरी बार मैच होता है। लेकिन यहाँ पर ट्विस्ट ये था कि ये था एक I quit match and stipulation W W ने डाली जो कि बहुत कमाल की थी। एंड इस वाले मैच के अंदर जो एंडिंग wwe ने करी वो सच में काफ़ी क्लासिक एंडिंग करी। जिस तरीके से Roman Reigns जो रो रहे रिंग के अंदर, jimmy uso आ रहे वहाँ पर jimmy uso Roman Reigns को समझा रहे, Roman Reigns ऐसे दिखा रहे कि उनको रियलाइज़ हो रहा है कि वो अपने भाई को मार रहे हैं एंड फिर जाकर Roman Reigns जिमी पर अटैक कर रहे हैं एंड फिर जाकर इसी कारण Jey Uso क्विट करते, तो वो काफ़ी कमाल की चीज़ थी। फिर इसके बाद जो अपने Roman Reigns के फैमिली के बड़े मेंबर्स हैं जो कि उनको ऑफेंसी का उनको माला पहनाते हैं ट्राइबल चीफ की, तो उला फाला उनको पहनाई जाती है। तो यहाँ पर इसकी हमें स्टार्टिंग दिखाई देती है। तो ये काफ़ी कमाल का जो है यहाँ पर मैच होता है। एंड इसके बाद 30 अक्टूबर 2020 को Jey Uso finally Roman Reigns को एक्नॉलेज करते हैं। एंड इसके बाद वाले स्मैकडाउन में Roman Reigns को जो है Jey Uso एक्नॉलेज करते हैं एंड डैनियल ब्रायन के ऊपर एक ब्रूटल अटैक करते हैं। इसके बाद 25 दिसंबर दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार बीस को Roman Reigns एंड अपने जो केविन ओवेंस है इनका मैच दिखाई देता है हेल इन अ सेल के अंदर। एंड यहाँ पर से ये जो है मैच होता है। एंड इस वाले मैच के अंदर Jey Uso पहली बार Roman Reigns को हेल्प करते हैं एंड इससे पहले वो सर्वाइवर सीरीज में भी हेल्प करते हैं। एंड इसके बाद Jey Uso Roman Reigns के साइड आए थे एंड वो Roman Reigns की मदद कर रहे थे चैंपियनशिप डिफेंस के अंदर। एंड कुछ इस तरीके से हमें जो bloodline की भी या फिर कह लो Roman Reigns एंड Jey Uso की जो कनेक्शन है उसकी स्टार्टिंग दिखाई देती है। फिर इसके बाद हमें दिखाई देता है डायरेक्टली अगले साल 9 अप्रैल 2021 को अपने जो Jey Uso हैं वो जीतते हैं अपने लाइफ की या फिर अपने wwe करियर की पहली सबसे बड़ी विक्ट्री जो कि थी Andre the Giant battle royal की trophy. And Andre the Giant battle royal अपने Jey Uso जीतते हैं एंड ये उनके लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट थी एंड ये जो वो विक्ट्री अर्न करते हैं। एंड इसके बाद रेसलमेनिया 37 के अंदर हमें दिखा देता है Roman Reigns का सबसे बड़ा मैच, सबसे बड़ा टाइटल डिफेंस Roman Reigns के इस पूरे टाइटल रेन में जो पहला सबसे बड़ा टाइटल डिफेंस था वो था रेसलमेनिया 37 के अंदर, जहां पर Roman Reigns फेस करते हैं डैनियल ब्रायन एंड एज को एक ट्रिपल थ्रेट मैच के अंदर, जो कि बहुत एक टफ कंपटीशन था जहां पर चांसेस भी थे हारने के। लेकिन जिस तरीके से wwe ने एंडिंग दिखाई, Roman Reigns ने दोनों को पिन किया एक साथ, जो कि एक बहुत कमाल के एंडिंग दिखाई। एंड इसके बाद जो है wwe ने Roman Reigns को एक अलग ही लेवल पर पहुंचा दिया। एंड इस तरीके से कुछ Roman Reigns ने अपने आप को प्रूव किया grand stage of the grandest stage of them all के ऊपर एंड Roman Reigns ने कमाल की विक्ट्री ले ली। और इसके बाद 30 अप्रैल 2021 को Roman Reigns ने अपना न्यू थीम सॉन्ग इंट्रोड्यूस किया wwe के अंदर। आई थिंक डैनियल ब्रायन के अगेंस्ट उनका मैच था, वहाँ पर Roman Reigns के जो करंट थीम सॉन्ग है उसको W W and Roman Reigns introduce करवाते हैं। फिर 27 मई 2021 को हमें Jey Uso के भाई jimmy uso का रिटर्न दिखाई देता है। Roman Reigns jimmy uso का रिटर्न करवाते हैं एंड फिर यहाँ पर जो है jimmy uso का रिटर्न दिखाई देता है शो के ऊपर। इंजरी से वो अपने रिकवर हुए थे एंड यहाँ पर jimmy uso का भी हमें शो के ऊपर रिटर्न दिखाई देता है। इसके बाद बात आती है 9 जुलाई 2021 को, जहाँ पर Roman Reigns एंड जो अपने जिमी एंड Jey Uso है, इन तीनों को एक साथ फिर एक बार मतलब ये तीनों एक साथ आते हैं एंड Roman Reigns को जो है यहाँ पर इन तीनों को एक साथ करते हैं, मतलब ये तीनों एक साथ होते हैं एंड फिर जाकर हम देखते हैं कि जो जो एक दू, एक दूसरे के गले भी लगते हैं। तो एक तरीके से Roman Reigns ने यहाँ पर इन सभी को अपने साइड लिया था एंड एक तरीके से कह सकते हो कि bloodline धीरे धीरे फॉर्म हो रही थी। एंड इसके बाद ही जो है ऊसोस फिर एक बार आते हैं टैग टीम के अंदर एंड इसके बाद वो टैग टीम मैचेस भी जीतते हैं एंड फाइनली वो मनी इन द बैंक 2021 के अंदर चैलेंज करते हैं डोमिनिक एंड रे मिस्टीरियो को एंड इस वाले प्रीमियम लाइव इवेंट में अपने दी usos जीत जाते हैं स्मैकडाउन की टैग टीम चैंपियनशिप एंड इसके बाद ऊसोस का हिस्टोरिक टाइटल रेन स्टार्ट होता है। मेरे ख्याल से डेफिनेटली हिस्टोरिक उनका टाइटल रेन रहा है। एंड इसके बाद जिस तरीके से उन्होंने टैग टीम डिवीजन के अंदर काफ़ी बदलाव किया, काफ़ी कमाल के उन्होंने मैचेस दिए, वो डेफिनेटली बहुत कमाल की चीज़ थी। एंड उन्होंने जो है टैग टीम को भी काफ़ी तगड़ा बनाया। एंड इसके साथ ही मनी इन द बैंक के साथ ही उनकी कमाल की हिस्टोरिक टाइटल रेन की हमें स्टार्टिंग होते हुए दिखाई देती है। फिर 17 दिसंबर 2021 को हमें Roman Reigns Paul Heyman को फायर करते हुए दिखाई देते हैं। जी हाँ, इन सभी बीच में टाइम के अंदर ब्रॉक लेसनर का रिटर्न होता है, इससे पहले जॉन सीना के साथ मैच होता है, तो स्टोरी लाइन तो चल रही थी, लेकिन जब ब्रॉक लेसनर इक्वेशन के अंदर आते हैं तो Paul Heyman यहाँ पर सबसे ज़्यादा बड़ा फैक्टर होते हैं। एंड Roman Reigns का ये भी डाउट होता है Paul Heyman का कि क्या Paul Heyman ब्रॉक लेसनर की साइड है Roman Reigns को, इस पर भी डाउट था। ऊपर से ब्रॉक लेसनर भी जो यहाँ पर इस चीज़ के कारण उनको जो है Roman Reigns को कह रहे थे कि Paul Heyman उनके ही साइड का है। एंड यहाँ पर इस तरीके से थोड़ी सी टेंशन तो क्रिएट हुई थी एंड इसी के कारण जो Roman Reigns ने Paul Heyman को फायर किया था स्मैकडाउन के एडिशन के ऊपर। लेकिन इसके बाद ब्रॉक लेसनर के साथ Paul Heyman थोड़े टाइम के लिए गए, लेकिन फिर जाकर रॉयल रंबल 2022 के अंदर फाइनली Paul Heyman अपने Roman Reigns के साथ अपनी लॉयल्टी प्रूव करते हैं।
एंड अपने पॉल हेमन ब्रॉक लेसनर को बिट्रे करते हैं। जब Bobby Lashley and Brock Lesnar का मैच स्टार्ट होता है तो मैच के बीच में Roman Reigns स्पीयर लगाते हैं ब्रॉक लेसनर को एंड फिर टाइटल मांगते हैं तो पॉल हेमन उनको देते भी हैं, वो कुछ कहते नहीं एंड फिर जाकर Roman Reigns के साइड वो खड़े होते हैं। तो कुछ इस तरीके से मास्टर प्लान भी कह सकते हो जो कि पॉल हेमन Roman Reigns का था ब्रॉक लेसनर के लिए। एंड इसके बाद Roman Reigns and Brock Lesnar की राइवलरी स्टार्ट होती है एंड फिर जाकर फाइनली रेसलमेनिया 38 के अंदर हमें Roman Reigns and Brock Lesnar का मैच दिखाई देता है, जो कि होता है चैंपियनशिप के लिए मैच, टाइटल वर्सेस टाइटल होता है, winner takes all, undisputed W W universal championship के लिए मैच। एंड यहाँ पर इस वाले मैच के अंदर Roman Reigns जो है ब्रॉक लेसनर को हराते हैं, जो कि एक ग्रेटेस्ट रेसलमेनिया मैच इसको wwe कह रही थी। तो इस वाले मैच के अंदर Roman Reigns ब्रॉक लेसनर को हराते हैं एंड रेसलमेनिया के अंदर दोनों टाइटल को यूनिफाई करते हैं। एंड इसके बाद Roman Reigns और भी एक लेवल आगे अपने करियर के अंदर जाते हैं। एंड usos का भी रेसलमेनिया के अंदर टैग टीम टाइटल डिफेंस होता है, जिसके अंदर वो टाइटल को रिटेन कर ही लेते हैं ऑब्वियसली। एंड कुछ इस तरीके से रेसल एंड कुछ इस तरीके से Roman Reigns के रिटर्न के बाद रेसलमेनिया 38 तक इस वाली वीडियो के अंदर मैंने आपको पूरी ये कहानी बता दी। एंड अब सेकंड पार्ट जो है बहुत जल्दी आएगा एंड सेकंड पार्ट के अंदर हम लोग जो है अगले साल के रेसलमेनिया यानी रेसलमेनिया 39 तक जो है ब्लड लाइन की पूरी स्टोरी की बात करेंगे एंड फिर आखिर में जाकर एंड की बात करेंगे। तो मज़ा आपको डेफिनेटली ज़रूर आने वाला है। एंड कमेंट के अंदर आपके ओपिनियन बताना। एंड फिलहाल आज की वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।